आप मेरी requirement यह है कि मुझे screen पर यह करदर चाहिए क्या चाहिए यहाँ पर करदर क्यों क्युंकि अगर यूजर को यह या को यह यु युद्धाले माननो यूजर ने डाला 5, कुछ भी डाल सकता user, अगर यूजर ने value डाला, मैं चाहता हूँ कि यूजर जो भी मेरे screen में value डाले, वो इस variable में जाके store हो जए, कहा है जाके store हो जाये, इस value में जाके store हो जाए, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, बताईए चलिए मैं बताता हूँ मुझे अगर अपने प्रोग्राम में यूजर से इन्पुट लेना है मुझे अपने प्रोग्राम में अगर यूजर से इन्पुट लेना है तो C का एक इन्बिल्ड फंक्शन होता है ये काम करने के लिए clear है? तो मैंने लिखा scan f क्या लिखा scan f सारा small में इसके बाद double quotes में percentage d अगर आप integer value लिना चाहते हैं यूजर से तो आप percentage d लिखेंगे clear है इसके बाद m percent a क्या लिखेंगे m percent a याद रखना ये m percent जरूर लिखना इसके आगे तो इससे memory में क्या हुआ होगा जैसे कि मैंने बताया कि c में दो तरह की memory होती है stack और और कौन सी होती है और heap होती है तो जो मैंने बताया था कि local value bus कहा जाके बनते हैं heap memory में नहीं वो stack memory में बनते हैं तो इससे क्या हुआ होगा stack memory में एक space allocate हो गया होगा और space का नाम क्या होगा a क्लियर है अब जैसे आपने scanf लिखा यहां पे करजर आ गया और यूजर कुछ भी value यहां डाल सकता है हम एजूम करते हैं कि उसने five डाला क्या डाला five तो जैसे उसने five डाला five value जाके a में store होगी किस में store होगी a में हम scanf में m% क्यों लगाते हैं यह आपको बाद में clear हो जाएगा अभी आप इस बात का ध्यान रखना जब भी आप user से input लेंगे तो यहां m% जरूर लगाना है clear है मगर जब आप इसकी value print करवाएंगे जब आप इसकी value print करवाएंगे तो m% यहां नहीं लगाना होता है इंपूट लेते वक्त लगाना होता है और print करते वक्त नहीं लगाना होता है तो यह दिन डॉला 5 5 हो गया a में जाके store अब मैंने लिखा print f % d a तो जैसे कि मैंने बताया कि यह special value नेने के होता है तो यह value काँ डूटता है a में और a में क्या value बढ़ी हुई है a में 5 पड़ा हुआ है क्या पड़ा हुआ है 5 तो आपके console में 5 print हो जाएगा clear है